किसी में भी अगर आपने मास्टर्स किया है तो आप क्या-क्या जॉब ऑप्शंस या करियर ऑप्शंस को चूज कर सकते हैं। रिसर्च एंड एकेडमिक्स, आपको सबसे पहले क्लियर रहना है कि आप किस फील्ड में रिसर्च करना चाहते हैं। ड्रग डेवलपमेंट मतलब आप न्यू ड्रग्स किस तरीके से उनका मैकेनिज्म है। एग्रीकल्चर साइंटिस्ट अगर आपको बनना है तो आईसीएआर का एक बहुत बड़ा अच्छा एग्जामिनेशन होता है जिससे आप पीएचडी भी कर सकते हैं। अगर आपको फ्लो साइटोमेट्री आता है तो फ्लो साइटोमेट्री आने से ही आपकी करियर ऑप्शंस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। मास्टर्स करने के बाद बहुत सारे बच्चों को ये डाउट होता है कि वो अपने करियर को किस फील्ड में ऑप्ट करें या फिर मास्टर्स करने के बाद कितने करियर स्कोप्स हैं। तो कुछ करियर स्कोप्स को आफ्टर डूइंग मास्टर्स हम डिस्कस करने वाले हैं, सच एज अगर आपने मास्टर्स या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है in any field, that is life sciences के किसी भी फील्ड में, zoology, botany, biotechnology, microbiology, pharmaceuticals, किसी में भी अगर आपने मास्टर्स किया है तो आप क्या-क्या जॉब ऑप्शंस या करियर ऑप्शंस को चूज कर सकते हैं, हम उसी को डिस्कस करने वाले हैं। First is research and academics. अगर आपका interest after doing masters interest है कि आप कोई रिसर्च करना चाहते हैं या कोई भी, आपको सबसे पहले क्लियर रहना है कि आप किस फील्ड में रिसर्च करना चाहते हैं। अगर आपको रिसर्च ही करनी है तो आपको नेशनल लेवल एंट्रेंस एग्जामिनेशंस को क्लियर करना पड़ेगा। आप जेआरएफ हासिल करोगे on and on the basis of JRF आप पीएचडी ऑप्ट कर सकते हो और अपनी फील्ड ऑफ रिसर्च में पीएचडी कर सकते हो। सेकेंडली, अगर आपको रिसर्च ऑप्ट नहीं करनी तो फिर आप क्या ऑप्ट कर सकते हो, आप एकेडमिक्स में जा सकते हो as a teacher, as a lecturer या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी आप एलिजिबल होते हो। तो लेकिन इन सब कंडीशंस को भी ऑप्ट करने के लिए इट इज वेरी नेसेसरी कि आप नेशनल एंट्रेंस एग्जामिनेशन, जो नेशनल लेवल एग्जामिनेशंस होते हैं जैसे CSIR हो गया, डीबीटी हो गया, आईसीएमआर हो गया, उन सबको आप क्लियर करें। सेकंड आपके पास जो ऑप्शन है that is health care and medical fields में। Health care and medical fields में आप कैसे ऑप्ट कर सकते हो? आप क्लिनिकल रिसर्च में अपना हाथ आजमा सकते हो या अपना करियर को ऑप्ट कर सकते हो। अब कैसे? जैसे मान लीजिए आपने फार्मा किया है, एम फार्मा किया है, तो अगर आपके एम फार्मा नहीं भी किया है और अगर आपकी एक्सपर्टीज है एनिमल सेल कल्चर में या फिर इन वीवो या इन विट्रो, जैसे इन वीवो एनिमल मॉडल्स में अगर आपने रिसर्च कर रखी है या आपकी एक्सपर्टीज है उनको हैंडल करने में, किसी भी प्री क्लिनिकल क्लिनिकल ट्रायल्स को आप इस तरीके से अगर आपकी एक्सपर्टीज इसमें है तो आप ऑप्ट कर सकते हैं फॉर क्लिनिकल रिसर्च। आप किसी भी फील्ड में हो, आपने जिससे भी अपनी मास्टर्स कर रखी है तो आप लैब टेक्नीशियन के तौर पे भी अपना करियर ले सकते हैं। थर्डली, आप एज अ बायोटेक्नोलॉजिस्ट भी करियर ऑप्ट कर सकते हैं। अब अगर हम बायोटेक्नोलॉजिस्ट की बात करें तो मान लीजिए कोई प्रोडक्ट या कोई सर्विस आप डेवलप कर सकते हो, दैट इज very useful for the welfare of mankind. That is अगर एनवायरमेंट के प्रोटेक्शन के लिए या फिर हम कैसे एनवायरमेंट को कंजर्व कर सकते हैं उससे रिलेटेड अगर आपने कोई सर्विस प्रोड्यूस की है, या फिर आप एग्रीकल्चर फील्ड में कोई प्रोडक्ट आपने ऐसा डिस्कवर किया है जो यूजफुल हो एग्रीकल्चर फील्ड में, तो आप इस तरीके से बायोटेक्नोलॉजिस्ट वाली सर्विस लेके, मतलब इसको एज अ करियर लेके ये सारी चीजें भी कर सकते हैं। फिर बात करते हैं फार्मास्यूटिकल एंड Biotechnology इंडस्ट्रीज में भी आपके लिए बहुत ज्यादा स्कोप होता है बच्चों। एज क्वालिटी कंट्रोल, मतलब क्वालिटी एश्योरेंस ऑफिसर के फॉर्म में भी आप कुछ जो एग्जामिनेशंस होते हैं आप वो एग्जामिनेशंस देके आप किसी भी प्रोडक्ट की क्वालिटी अश्योर कर सकते हो कि क्वालिटी सही है या नहीं है by joining as a quality control officer. या फिर आप एक और चीज ऑप्ट कर सकते हो, that is drug development. Drug development मतलब आप न्यू ड्रग्स किस तरीके से उनका मैकेनिज्म है, आप न्यू ड्रग्स का डेवलपमेंट भी कर सकते हो। तो इसीलिए आप फार्मास्यूटिकल एंड Biotechnology इंडस्ट्रीज को भी ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो अगर आपकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है बच्चों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दैट इज आफ्टर आपने जब मास्टर्स आप कर रहे थे तो जो सिक्स मंथ का डिसर्टेशन है उसमें आप कौन सी एक्सपर्टीज को चूज करते हो। अगर आपने एनिमल सेल कल्चर को ऑप्ट किया है तो कितनी इंडस्ट्रीज ऐसी होती हैं जो मैमेलियन सेल कल्चर पे काम करती हैं, आप वहां पे अगर अपनी एक्सपर्टीज को शो करो, आप बहुत सारे सर्टिफिकेशन कोर्सेज कर सकते हो जो बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स के हैंडलिंग सिखाती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपको फ्लो साइटोमेट्री आता है तो फ्लो साइटोमेट्री आने से ही आपकी करियर ऑप्शंस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, या फिर आपको जीसीएमएस करना आता है या एचपीएलसी आता है। जितनी आप एक्सपर्टीज को अपनी बढ़ाओगे, सर्टिफिकेशन कोर्स करना इसीलिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आप अगर आपने मास्टर्स किया है उसके बाद आप कुछ डिप्लोमा कर लो या कोई सर्टिफिकेशन कोर्स कर लो, कुछ मंथ्स का, एक मंथ, दो मंथ या फिर सिक्स मंथ का, कुछ भी इंस्ट्रूमेंट हैंडलिंग की अगर आपको प्रैक्टिस हो गई है या उसमें आपकी एक्सपर्टीज हो गई है तो आपके चांसेस आफ्टर एमएससी बहुत ज्यादा वाइड हो जाते हैं to opt for any of these career options. ठीक है, अब लास्ट है हमारा agriculture and environmental sectors. Agriculture और एनवायरमेंटल सेक्टर्स में आप कैसे ज्वाइन कर सकते हो? आप एज एन एनवायरमेंटल साइंटिस्ट, मतलब एनवायरमेंट की प्रोटेक्शन के लिए हम जैसे बायो रेमेडिएशन करते हैं तो हम किस तरीके से एनवायरमेंट को बचा सकते हैं, ये साइंटिस्ट का यही काम होता है कि कैसे हम एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट कर सके। तो इस फील्ड को भी आप चुन सकते हो। Apart from that agriculture scientist breed करके न्यू वैरायटीज को उत्पाद, मतलब उनको प्रोड्यूस करना, इसको भी आप as a career option choose कर सकते हो। लेकिन बच्चों ये ध्यान रखना है आपको, ये सारे करियर ऑप्शंस आप तब चूज कर सकते हो डिपेंडिंग अपॉन अगर आपको एनवायरमेंटल साइंटिस्ट बनना है या एग्रीकल्चर साइंटिस्ट बनना है तो आप ये देखिए कि और ज्यादा एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज क्या है, क्या कोई एंट्रेंस एग्जामिनेशन पास करके आपको एज अ साइंटिस्ट पोस्ट मिल सकता है, तो उस पर आपको और डीप रिसर्च करनी पड़ेगी तो आप क्लियर हो जाओगे। बट ये भी एक बहुत अच्छा, आप जानते हैं एग्रीकल्चर साइंटिस्ट अगर आपको बनना है तो आईसीएआर का एक बहुत बड़ा अच्छा एग्जामिनेशन होता है जिससे आप पीएचडी भी कर सकते हैं, प्लस आपको एज अ साइंटिस्ट ऑप्ट करने, एग्रीकल्चर साइंटिस्ट बनने का भी मौका मिलता है। तो आप हमेशा ये जरूर देखना कि जो भी आप स्कोप यूज कर रहे हो करियर के लिए, जो भी आप चूज करना चाहते हो उसके लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, आप क्या-क्या एग्जामिनेशन दे सकते हो या क्या-क्या सर्टिफिकेशन कोर्सेज आपको करने चाहिए जिससे आपके इस करियर को ऑप्ट करने के चांसेस बढ़ जाए, ठीक है। या फिर आप कंजर्वेशनल बायोलॉजिस्ट, मतलब आप किसी भी तरह से कंजर्वेशन करने में जो लोग इन्वॉल्व होते हैं, बायोलॉजिस्ट इन्वॉल्व होते हैं, भले ही वो फ्लोरा हो या फौना हो, किसी भी तरीके से आप उस, उसको भी as a career option choose कर सकते हो। तो बच्चों कुछ ये फ्यू पॉइंट्स थे जिसको आप as a career option choose कर सकते हो, बट बी केयरफुल बच्चों, अगर आपको कोई भी किसी भी चीज़ को as a career option choose करना है आफ्टर मास्टर्स, तो एक चीज़ आपको बहुत ज़्यादा नेसेसरी है, दैट इज एक तो आप अप टू डेट रहें, जो भी आपको एज अ करियर स्कोप चाहिए उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कौन से एग्जामिनेशन देने पड़ते हैं, आप अपनी एक्सपर्टीज को कैसे इंप्रूव कर सकते हो जिससे आपके चांसेस बढ़ेंगे। That's all for today, thank you.